बुढ़ापा कैसे दूर करें। नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसी चमत्कारी 5 चीजों के बारे में बताएंगे। यदि आप उनको रात भर पानी में भिगोकर और सुबह खाली पेट यानी कि बासी मुंह उनका सेवन करते हैं, तब आपको पूरी जिंदगी में कभी भी बुढ़ापा नहीं आएगा और ना ही आपके शरीर में कोई भी रोग लगेगा। दोस्तों, क्या आपको हार्ट प्रॉब्लम है? क्या आपका बैड cholesterol बहुत अधिक बढ़ा हुआ है, या फिर आपका वजन बढ़ा हुआ है, या फिर आपको पेट के रोगों का सामना करना पड़ता है, या आपको डायबिटीज की बीमारी है, या आप पूरा दिन सुस्ती फील करते हैं और अपने शरीर में एक नई ताकत का संचार पाना चाहते हैं और इन सब बीमारियों से भी बचे रहना चाहते हैं। इसके साथ में अपने शरीर में खून की कमी को पूरा करना चाहते हैं और अपने शरीर की रोगों से लड़ने की शक्ति को बढ़ाना चाहते हैं, तब आपको रात को सोते समय इन 5 चीजों को पानी में भिगोना चाहिए और सुबह बासी मुंह, सुबह खाली पेट आपने इन पांचों चीजों का सेवन करना चाहिए। और इनके सेवन का तरीका भी मैं आपको इस वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, जैसे मैं सेवन करता हूं। इसी तरीके से यदि आप भी सेवन करेंगे तब आपको पूरे जीवन में कभी भी बुढ़ापा नहीं आएगा और आपके चेहरे पर भी नया तेज आएगा, आपके चेहरे पर ग्लो आ जाएगा, आपके चेहरे पर कभी झुर्रियां नहीं पड़ेंगी। दोस्तों, आप 80 साल की उम्र में भी 20 साल की उम्र जैसे दिखाई देंगे, वैसे ही आपके अंदर ताकत, स्फूर्ति और फुर्ती होगी। दोस्तों, आप तहलका मचा देंगे और इनमें से किसी भी बीमारी का सामना आपको नहीं करना पड़ेगा। दोस्तों, यदि कोई व्यक्ति खाट पर जकड़ा पड़ा है, वो भी इस nuskhe का सेवन करता है तो वो भी दौड़ने लगेगा। जोड़ों का दर्द, शरीर का दर्द या कोई बीमारी क्या होती है वो भूल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं इन 5 चीजों के बारे में और लास्ट में हम जानेंगे कि आपने इनका बेस्ट तरीका क्या है सेवन करने का। दोस्तों, सबसे पहली जो चीज है वो है दोस्तों अलसी। और दोस्तों, अलसी के फायदे किसी से छुपे नहीं हैं। दोस्तों, चाहे आपको हार्ट ब्लॉकेज हो या cholesterol की समस्या हो या मोटापा बढ़ा हुआ हो या आपको पेट के रोगों से निजात पानी हो या शुगर को सही करना हो, आपको अलसी का सेवन करना ही करना चाहिए। लेकिन गर्मियों में थोड़ा अलसी का सेवन कम करना चाहिए, यानी 1 चम्मच हर रोज काफी है। आपने क्या करना है, रात को सोते समय 1 चम्मच अलसी के बीजों को लेकर 1 गिलास पानी में भिगो देना है और उनको पूरी रात ऐसे ही ढककर रख देना है और सुबह खाली पेट बासी मुंह आपने उस पानी को भी पी लेना है और उन अलसी के बीजों को भी चबा चबा कर खा लेना है। दोस्तों, यदि आप ऐसा करेंगे तब आपका पूरा शरीर निरोगी बन जाएगा। आपके शरीर को वो सभी तत्व मिल जाएंगे जिनकी आपके शरीर को जरूरत है। दोस्तों, आपका मोटापा कम हो जाएगा, आपके चेहरे पर तेज आएगा, क्योंकि अलसी में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट और फाइटोकेमिकल बढ़ती उम्र के लक्षणों को कम करते हैं, जिससे त्वचा पर झुर्रियां नहीं होती और हमेशा कसाव बना रहता है। इससे त्वचा स्वस्थ व चमकदार भी बनती है। आपकी बैड cholesterol की समस्या इससे सही हो जाएगी और आपको कभी हार्ट ब्लॉकेज का सामना नहीं करना पड़ेगा। दोस्तों, यदि आपको डायबिटीज की समस्या है तब भी ये nuskha बहुत अधिक मददगार है, क्योंकि अलसी में अल्फा लाइनोइक एसिड पाया जाता है जो अर्थराइटिस, अस्थमा, डायबिटीज और कैंसर से लड़ने में मदद करता है। खासतौर से कोलोन कैंसर से लड़ने में तो ये बहुत अधिक सहायक है। दोस्तों, सीमित मात्रा में अलसी का सेवन करने से आपका शुगर लेवल हमेशा कंट्रोल में बना रहता है, तो आपको अलसी का सेवन जरूर करना चाहिए। और जो दूसरी इसमें चीज आती है दोस्तों वो है kishmish. दोस्तों, kishmish के फायदों के बारे में भी हम सब जानते ही हैं और हमारी रसोई में kishmish जरूर मिल जाएगी, क्योंकि जब भी हमें कोई स्वादिष्ट व्यंजन बनाना हो तो हम kishmish का प्रयोग करते हैं, क्योंकि हम इसके गुणों को जानते हैं। क्योंकि kishmish में भरपूर मात्रा में आयरन, पोटासियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम और फाइबर पाया जाता है। दोस्तों, kishmish को खून बनाने की मशीन कहा जाता है, क्योंकि ये हमारे शरीर में खून की कमी को पूरा करती है और हमारे शरीर के खून को शुद्ध करती है। और दोस्तों, यदि ये दोनों चीजें यानी हमारे शरीर का खून पूरा है और शुद्ध है, तब आप हर तरह की बीमारी से बचे रहते हैं। इतनी जबरदस्त है। इसके साथ में मोटापे को कम करती है, पेट के रोगों का इलाज करती है और आपके शरीर को बहुत तरह की बीमारियों से बचाने का काम करती है। आपको हमेशा स्वस्थ बनाए रखने का काम करती हैं, क्योंकि ये बीमारियों को आपके आसपास नहीं आने देती, आपके शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती हैं, जिससे आप हर तरह के वायरस और बीमारी से बचे रहते हैं। इसके अलावा cholesterol की समस्या का भी एक बहुत अच्छा समाधान है। आपके शरीर की हड्डियों को मजबूत बनाती है, क्योंकि कैल्शियम का भी खजाना है। आपने 10 से 20 kishmish लेनी है और उनको एक गिलास पानी में रात को भिगोना है और अच्छी तरह से साफ करके अच्छी तरह से धोकर आपने इनको भिगोना है। और सुबह खाली पेट बासी मुंह आपने उस पानी को भी पी लेना है और इन kishmish को भी चबा चबा कर खा लेना है। अब बात आती है तीसरी चीज की। दोस्तों, जो इसमें तीसरी चीज आती है वो आती है दोस्तों काले चने। और दोस्तों, भीगे हुए काले चनों के फायदों के बारे में तो आप जानते ही होंगे और कहा भी जाता है कि यदि आप हर रोज सुबह उठते ही एक कटोरी भीगे हुए काले चनों का सेवन करते हैं तब आपका शरीर फौलादी बन जाता है और आप हर तरह की बीमारी से बचे रहते हैं। आपके आसपास कभी बुढ़ापा नहीं आता। इतना चमत्कारी है काले चनों का सेवन, क्योंकि इनमें भरपूर मात्रा में विटामिन और मिनरल पाए जाते हैं जो आपके शरीर के लिए बहुत अधिक फायदेमंद है। दोस्तों, यदि आपको डायबिटीज की बीमारी है या आप अपने पाचन तंत्र को मजबूत करना चाहते हैं या आप अपने मोटापे को कंट्रोल करना चाहते हैं या आप कैंसर के खतरे को कम करना चाहते हैं या आंखों की रोशनी बढ़ाना चाहते हैं या शरीर में खून की कमी को पूरा करना चाहते हैं, तब आपको भीगे हुए काले चनों का सेवन करना चाहिए। दोस्तों, इसके लिए आपने करना क्या है, एक मुट्ठी काले चनों को अच्छी तरह से धोकर साफ कर लें और फिर इनको एक गिलास पानी में भिगोकर रात को रख दें, जैसे कि ये हमने रखे हुए हैं। और सुबह खाली पेट आप इनको बासी मुंह सेवन कर लें, इससे आपको चमत्कारिक फायदे दिखाई देंगे। अब चलते हैं अगली औषधि की तरफ। दोस्तों, अगली जो चीज है वो है दोस्तों बादाम। दोस्तों, बादाम के फायदों के बारे में तो आप जानते ही होंगे, लेकिन दोस्तों यदि आप बादाम को भिगोकर खाते हैं तो इसके फायदे और भी अधिक बढ़ जाते हैं, क्योंकि बादाम में भरपूर मात्रा में न्यूट्रिशंस और मिनरल पाए जाते हैं, जैसे protein, omega 3 fatty acid, omega 6 fatty acid, vitamin E, calcium और फास्फोरस आदि। दोस्तों, यदि आप हर रोज 4 बादाम को पानी में भिगोकर सुबह उनका सेवन करते हैं तब आपको चमत्कारिक फायदे दिखाई देंगे। दोस्तों, इससे आपका पाचन तंत्र मजबूत बन जाएगा, जिससे आपको पाचन तंत्र से जुड़ा कोई भी रोग नहीं होगा। आपका दिमाग तेज होगा, आपको cholesterol की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा, आपका हार्ट मजबूत बन जाएगा, क्योंकि भीगे बादाम में मौजूद प्रोटीन, पोटाशियम और मैग्नीशियम हार्ट को हेल्दी बनाए रखने में मदद करता है। ये nuskha आपके ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने का भी काम करता है। इसके साथ में आपके मोटापे को सही करता है और आपको बहुत तरह के पेट के रोगों से भी बचाता है। तो आपने बादाम का सेवन करना कैसे है वो भी आइए बताते हैं। दोस्तों, आपने क्या करना है, 4 बादाम लेकर रात भर एक गिलास पानी में भिगो देने हैं और सुबह खाली पेट आपने इनको छील लेना है और छीलकर इनका बासी मुंह आपने सेवन करना है। अब चलते हैं अगली चीज यानी पांचवी चीज के बारे में। उसके बाद आपको बताएंगे कि इन सब का आपने सेवन कैसे करना है। दोस्तों, अगली जो चीज आती है वो है खसखस। दोस्तों, शरीर के लिए खसखस के बहुत अधिक फायदे हैं। इसका इस्तेमाल कब्ज जैसी बीमारी से लेकर कैंसर जैसी घातक बीमारियों के इलाज में किया जाता है। छोटे छोटे बीजों वाला यह खाद्य पदार्थ calorie, protein, fat, fibre, calcium, iron, potassium व फोलेट जैसे पोषक तत्वों से भरा हुआ है। दोस्तों, इसका इस्तेमाल आंतरिक स्वास्थ्य से लेकर त्वचा और बालों के लिए भी किया जाता है। दोस्तों, आपके शरीर के हर रोग को दूर करने के लिए आप खसखस का प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, पेट से लेकर दिल तक का चाहे आपका कोई भी रोग हो, उसमें खसखस एक चमत्कारी तरीके से काम करती है और आपके शरीर की हड्डियों को भी वज्र के समान मजबूत बनाती है और आपके शरीर में सांड जैसी नई ताकत का संचार करती है और आपके पूरे शरीर को बिल्कुल फौलादी बना देती है, जिसे कोई भी बीमारी और कोई भी वायरस आपके आसपास नहीं आता। दोस्तों, ये 5 चीजें हो गई जिनका आपको भिगोकर सेवन करना है। खसखस को भी ऐसे ही करना है। आपने 1 चम्मच खसखस लेनी है और उसको रात भर एक गिलास पानी में भिगोना है और सुबह बासी मुंह आपने उस पानी को भी पी लेना है और उन खसखस को भी चबा चबा कर खा लेना है। अब जानते हैं कि इनका आपने सेवन करना कैसे है, जैसे मैं करता हूं। दोस्तों, आपने एक साथ इन पांचों चीजों का सेवन बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि वो बहुत ज्यादा हो जाएगा और हर चीज की हमें लिमिट मात्रा का ही सेवन करना चाहिए। अब आपने करना कैसे है, जैसे आप एक वीक तो अलसी का सेवन कर लें, रात को भिगो कर रख दें और सुबह अलसी को खा लें, सिर्फ अलसी, बाकी चीजें नहीं। अगले वीक में आप उसको चेंज कर दें, जैसे आप बादाम का सेवन कर लें, उससे अगले वीक में आप खसखस का सेवन कर लें, उससे अगले वीक में आप भीगे चनों का सेवन कर लें, उससे अगले वीक में आप kishmish का प्रयोग कर लें। यानी एक वीक में आपको सिर्फ एक चीज का ही सेवन करना है और हर वीक इनको बदलते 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 आपने रहना है। जैसे कि आप पांचों चीजें हर वीक में बदलते रहें। मैं भी ऐसे ही करता हूं।
जैसे मैं पहले वीक कुछ खा लेता हूं, अगले वीक उसको चेंज करता हूं, उससे अगले वीक उसको चेंज करता हूं, यानी पांचों चीजों को ऐसे सीरीज में चलाता रहता हूं और कंटिन्यू इनका सेवन करता हूं। और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तो कोई भी बीमारी आपके आसपास नहीं आएगी, आपका पूरा शरीर बिल्कुल फौलादी बन जाएगा। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी आज से ही इन चीजों का सेवन शुरू कर दीजिए यदि आप अपने शरीर को फौलादी बनाना चाहते हैं और हर तरह की बीमारी से बचे रहना चाहते हैं। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।